हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पंडित राज। दोस्तों, अगर आप कोई भी सेकेंड हैंड गाड़ी खरीद रहे हैं तो इन पांच चीज़ों को ध्यान में रखना। ये पांच चीज़ें कौन कौन सी है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप इन पांच चीज़ों पर ध्यान नहीं देंगे तो आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे। तो अगर आपके माइंड में कोई भी पुरानी गाड़ी खरीदने का प्लान बन रहा है, सोच रहे हो आप, तो इन पांच चीज़ों को ध्यान जरूर रखना। ये पांच चीज़ कौन कौन सी है आगे वीडियो में देखते हैं। हाँ तो दोस्तों, पहली बात है, जब भी आप कोई कार खरीदोगे तो सबसे पहले स्टीयरिंग पे बैठोगे, मतलब ड्राइवर ड्राइवर सीट पे बैठोगे और गाड़ी को स्टार्ट करोगे और स्टीयरिंग को ऐसे दोनों तरफ घुमा घुमा के देखोगे, उसको अच्छी तरह घुमाओगे। अगर गाड़ी गड़ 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 आवाज़ कर रही है, इसका मतलब गाड़ी के सस्पेंशन ख़राब है। और अगर बिल्कुल स्मूथली गाड़ी मूव कर रही है और कोई आवाज़ नहीं आ रही, इसका मतलब सस्पेंशन भी ठीक है और जो कार का स्टेयरिंग है वो भी ठीक है। ये स्टेयरिंग को घुमा के आपको देखना है, इससे दो चीज़ों का पता चल जाता है कि स्टेयरिंग काम कर रहा है। स्टेयरिंग अगर ख़राब होगा तो इसमें भी कटकट आवाज़ आएगी और सस्पेंशन भी गड़ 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 आवाज़ करेगा। तो पहली चीज़ तो हमें ये देख लेनी है।
दोस्तों, सेकंड नंबर पे आपको इंजन को चेक करना है। अगर इंजन लिमिट से ज़्यादा आवाज़ कर रहा है तो उस गाड़ी को बिल्कुल नहीं लेना है और आपको ये नोज़ल बाहर निकाल के और देखना है। अगर इस नोज़ल से धुआं आ रही है, इसका मतलब इंजन काम मांग रहा है, और अगर धुआं नहीं आ रही है यहाँ से, इसका मतलब इंजन बिल्कुल ठीक है। और एक्स्ट्रा अगर साउंड है इंजन में तो उस गाड़ी को बिल्कुल नहीं लेना है, और नॉर्मल साउंड है तो उसको आप परचेज कर सकते हो। ये नोज़ल इसको हम वापस लगा देते हैं और साथ ही बैटरी की कंडीशन भी इंजन के साथ ही देख लेना है कि बैटरी ठीक है या बहुत ज़्यादा पुरानी है।
तीसरे नंबर पे दोस्तों टायरों को देख लेना है। टायरों की सिचुएशन देखेंगे, चारों टायरों को चेक करेंगे, ज़्यादा घिसे हुए तो नहीं है। अगर ज़्यादा घिसे हुए होंगे इसका मतलब गाड़ी बहुत चली हुई है और आपके खर्चा भी आने वाला है, तो टायरों को अच्छे से चेक कर लेंगे। दोस्तों नंबर चार पर हम आउटीरियर बॉडी को देखेंगे। आप कार को चारों तरफ से अच्छे से चेक करोगे, कितने स्क्रैचेस है, कहीं गलावट तो नहीं है। नीचे से देखो, टायरों के नीचे से यहाँ से पूरी गाड़ी को देखोगे, नीचे से गली हुई तो नहीं है, वेल्डिंग तो नहीं करवा रखे, ये देख लेना चारों तरफ से गाड़ी के अंदर बाहर से। और सारे जो भी डोर है चारों, उनको खोल के देखोगे कि उनके बटन ठीक से काम कर रहे हैं। डिक्की को चेक करोगे और लाइटों को देखोगे, जला के भी देखना है सभी लाइटों को कि जल रही है कि नहीं जल रही, कहीं कितनी गलावट है, नीचे से गली हुई तो नहीं है, वेल्डिंग तो नहीं है, ये सब देख लेना। इंडिकेटर वगैरह सब चेक कर लेना है। देखो नीचे से हम अच्छे से देखेंगे कि कहीं कहीं वेल्डिंग तो नहीं करवा रखा, लाइटों को देखेंगे, जला के भी देखना है लाइटें सही से वर्क कर रही है कि नहीं कर रही, इंडिकेटर ठीक से वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। बम्पर देखेंगे कितने स्क्रैचेस है, ये साइड ग्लास है इनको देखेंगे, और ऊपर की छत को भी देखेंगे, अच्छे से चेक करेंगे कि ऊपर की छत कहीं टूटी हुई तो नहीं है। फिर खिड़की को खोल के इसको हटा के देखोगे, देखो इस रबड़ को हटा के देखोगे ना तो पता चल जाएगा कि गाड़ी में रीपेंट हुआ है कि नहीं हुआ। अगर पेंट दूसरा चेंज करवाया होगा ना तो यहाँ पता चल जाएगा।
दोस्तों, उसके बाद आपको वापस गाड़ी के अंदर आ जाना है। आउटीरियर देखने के बाद आपको इंटीरियर देखना है। सबसे पहले नंबर पे आप एसी को चेक करेंगे कि अच्छी तरह कूलिंग कर रही है या नहीं है। फिर हीटर को ऑन करके हीटर को देखेंगे। देखो, इस को आप इस साइड रेड की तरफ़ कर दोगे तो हीटर चल जाएगा और ब्लू की तरफ़ कर दोगे तो एसी चल जाएगा। अच्छी तरह कूलिंग चेक करोगे, ये हीटर है और ये इधर ये एसी है, तो ऐसे चेक कर लोगे अच्छी अच्छी तरह की कूलिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके बाद आपको हैंड ब्रेक को अच्छे से चेक करना है कि सही से वर्किंग कर रहा है कि नहीं कर रहा। अंदर वाले सभी पार्ट्स को चेक करना है। ये गियर को चेक करना है कि अच्छी तरह गियर लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं। उसके बाद सीटों को देखना है कहीं से फटी हुई तो नहीं है। और चारों जो विंडोज़ है उसके जो ग्लास है उनको चढ़ा के देखना है कि अटक तो नहीं रहे कहीं। ऊपर नीचे से सभी एक एक पार्ट को चेक कर लेंगे कि ठीक है या नहीं है। पीछे की सीटों को, डिक्की को, सबको अच्छे से चेक कर लेंगे, कहीं से टूट फाट तो नहीं है। और नीचे जो हमारे ये पैडल है, ये क्लच हो गया, ये ब्रेक हो गया, ये रेस हो गई, तो इनको देख लेना ज़्यादा घिसे हुए तो नहीं है। अगर ज़्यादा घिसे हुए हैं इसका मतलब गाड़ी ज़्यादा चली हुई है। स्पीडोमीटर से मैच कर लेंगे कि स्पीडोमीटर में गाड़ी कितनी चली हुई है, ये देख लेंगे। हेडलाइट जला के देख लेंगे कि हेडलाइट प्रॉपर वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। और अगर आपके ये साइड ग्लास ऑटोमेटिक है तो इनको चेक कर लेंगे कि ठीक से वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ये पावर विंडो के बटन है, इनको चेक कर लेंगे। तो इस प्रकार से हम इंटीरियर चेक कर लेंगे। तो ये पांच पार्ट हमारे हो जाएंगे। पहला है स्टीयरिंग को घुमा के देखेंगे, उससे क्या पता चलेगा कि स्टीयरिंग काम तो नहीं मांग रही है। इसके साथ ही सस्पेंशन ठीक तो ठीक है या नहीं है, शॉकर ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, वो इससे पता चल जाएगा। सेकंड, आपको इंजन को अच्छे से देखना है। एक्स्ट्रा अगर साउंड कर रही है इसका मतलब गाड़ी बहुत ज़्यादा चली हुई है। और उस नोज़ल को खींच के देखोगे तो उसमें से धुआं आएगी, इसका मतलब गाड़ी काम मांगेगी, गाड़ी का इंजन काम मांगेगा। और इंजन को देखने के साथ ही आप बैटरी को भी देख लोगे। ये पहला काम है, ये सेकंड काम है, सॉरी, पहला काम स्टीयरिंग एंड सस्पेंशन का देखोगे, सेकंड काम आप इंजन का देखोगे। उसके बाद थर्ड में आपको टायर देखने हैं कि टायर ठीक है या ज़्यादा घिसे हुए हैं। अगर ज़्यादा घिसे हुए हैं इसका मतलब गाड़ी बहुत ज़्यादा चली हुई है और आपको टायर भी चेंज करवाने होंगे। उसके बाद टायरों के बाद आपको आउटीरियर मतलब बाहर की बॉडी देखनी है अच्छे से, अंदर बाहर से इंजन की जगह से भी देखनी है कि कहीं वेल्डिंग तो नहीं हो रही, कहीं से ठुकी हुई होगी तो दबी हुई होगी, कहीं गलावट तो नहीं है, ऊपर नीचे चारों तरफ से गाड़ी के एक एक पार्ट को कहीं स्क्रेच है जो सब कुछ, हेडलाइट कहीं टूटी हुई है, बम्पर वगैरह सब कुछ चेक कर लेना है। ये बाहर की बॉडी चेक कर लेंगे हम, छत भी देखेंगे और ये पिलर देखेंगे कि कहीं से गाड़ी के जो पिलर होते हैं ना इनको भी देखेंगे कि कहीं से बैंड तो नहीं है, क्योंकि अगर एक्सीडेंट हुआ होगा गाड़ी का तो इनमें बैंड दिखेगा थोड़ा बहुत, या फिर पेचकस से छेद होके उसको सीधा कर, करने की कोशिश करते हैं तो पेचकस के छेद भी दिखते हैं। ये हो गया
पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पार्ट हो गया। पहला स्टेयरिंग एंड सस्पेंशन, सेकंड वाला इंजन और बैटरी, थर्ड वाला टायर और फोर्थ वाला आउटीरियर, लास्ट वाला जो ये है इंटीरियर, जिसमें एसी आ गई, गियर और ये जो हमारे ये सीट बेल्ट के ये हैं, इनको लगा के देखना है, सारे शीशे चढ़ा के देखना है और आपकी साइड ग्लासेस है इनको देखना है, इन सबको अंदर बाहर से सीटों को सबको देख लेंगे। उसके बाद आप पेपर वर्क देख लोगे अच्छे से और गाड़ी ले लोगे। तो ये पांच चीज़ें आप ध्यान से देखना कोई भी गाड़ी खरीदने से पहले। और आपके कोई भी रिलेटिव या फ्रेंड गाड़ी ले रहा है तो मेरे वीडियो को भेज देना, ज़्यादा लंबा चौड़ा कुछ भी नहीं इसमें और बहुत आपके मतलब की बात बताया हूँ, तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। Bye bye.